हेलो एवरीवन, ये डिमांड बहुत समय से थी, आप थंबनेल से समझ गए होंगे कि अपनी स्ट्रेटजी बोल रहे थे आप, बताइए कि वोकैब्स को कैसे करना, और ये बहुत कॉमन डाउट है, कई लोगों को दिक्कत होती है। तो इसमें मैं बताऊंगा कि आपको वोकैबुलरीज के लिए कौन कौन सी बुक करनी चाहिए जो मैंने करी थी, और एक बहुत अच्छा मेरा स्कोर आया हमेशा से वोकैब्स में, अच्छी पकड़ रही है। लगभग मैंने एट से नाइन थाउजेंड कभी काउंट तो नहीं करा, पर एक अप्रॉक्स मैंने बुक से लगाया कि इतनी बुक्स में इतनी वोकैब्स है, तो इतनी मैंने पकड़ बनाई। तो आपको तैयारी कैसे रखनी है उस चीज़ के ऊपर बात करेंगे। और दूसरी बात, बेसिक से लेकर एडवांस तक की आपकी वोकैबुलरीज पकड़ कैसे होनी चाहिए। बेसिक मतलब SSC MTS का कोई एग्जाम हो रहा है, उसमें आपकी क्या अप्रोच होनी चाहिए और cgl के बीच में क्या अप्रोच होनी चाहिए, ये दोनों आपको डिफ्रेंशिएट करना आना चाहिए, ठीक है। तो ये सबसे ज़रूरी पॉइंट है। कई लोग एमटीएस को भूल कर cgl वाली वोकैब्स में काम करते हैं, तो हमारे लिए सबसे गलत पॉइंट है, तो आपको इस चीज़ को ध्यान में रखना पड़ेगा। मिसलीडिंग पॉइंट भी मैं इसमें कवर करा दूँ कि कई लोग दो एग्जाम को कंसिडर एक तरीके से करते हैं, जैसे एमटीएस का एग्जाम है तो सोचते हैं cgl जैसा लेवल है, और वो उन्हीं बुक्स पे फॉलो करते हैं जो cgl वाले बच्चे कर रहे हैं। तो आपको ये भी समझना पड़ेगा कि हमारे एग्जाम का स्टैंडर्ड क्या है, ठीक है। तो मैं पहले अपनी बुक्स भी बता देता हूँ कि मैंने कौन कौन सी करी थी और मेरे से क्या गलतियाँ हुई थी वो आपको ना हो करें, क्योंकि मैंने हमेशा बोला है कि आप एग्जाम की तैयारी करने से पहले उसका अप्रोच समझिए कि क्या कहना चाह रहा है। कई बार हम गलतियाँ कर जाते हैं, मल्टीपल बुक्स ज़्यादा पढ़ रहे हो तो वो बेकार है। मैं आपको शुरू से कई बार बोला है मैंने कि आप एक ही बुक पे सजेस्ट अपने आप को फोकस रखें, अदर बुक्स पे फोकस करेंगे तो आप फंस जाएंगे। ये ज़रूर ध्यान रखिएगा, क्योंकि एक बुक को जितने टाइम आप मल्टीपल टाइम रिवीजन करते हैं वो आपके लिए हमेशा एक अच्छा अच्छा फ्रूटफुल रिजल्ट देती है। तो मैं अपनी गलतियाँ बताता हूँ। देखिए मैंने क्या करा, पहले हम इंग्लिश के कुछ पिलर समझ लेते हैं। मैं जानता हूँ कि इंग्लिश के वाक्य में कौन कौन से आते हैं, जैसे आप बोलेंगे synonyms, antonyms, misspelled word, idiom phrase और आपका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। ये मेरे दिमाग में भी आती थी प्रॉब्लम, और ये कई लोगों को आपके भी दिमाग में आ रही होगी कि जैसे आप देखते हैं कि एग्जामिनेशन में जब आप उसको चेक करते हैं तो सिनोनिम्स और एंटोनिम्स के जो क्वेश्चन होते हैं वो मात्र चार होते हैं पच्चीस में से, एक पैटर्न के अकॉर्डिंग, मेंस में अलग हो जाता है। तो लोग सोचते हैं कि सिनोनिम्स एंटोनिम्स करने के लिए पाँच हज़ार वोकैब्स याद करना बहुत बड़ी बात है, तो क्यों करें हम। पर आप ये ध्यान रखिएगा, मैं बार बार एक चीज़ को जोड़ता हूँ कि आपकी वोकैब्स लिंक करती है आपकी रीडिंग पार्ट से। आपका रीडिंग उतना ही अच्छा होगा जितनी आपकी वोकैब्स अच्छी होगी। मसलन मैं एग्जांपल देता हूँ आपको, जैसा आप मान के चलिए कि आ, किसी एग्जाम को देने जा रहे हैं आप, आ, कोई आपके सामने न्यूज़पेपर रख दिया और मैं दो भारी भरकम वर्ड बोल दूँ, मैं हिंदी की वर्ड मैं बोलता हूँ आपको, जैसे मैं कोई हिंदी हम डिबेट कर रहे हैं और मैं कुछ बहुत भारी हिंदी वर्ड यूज़ कर दूँ तो आप लाइन नहीं समझ पाएंगे कि मेरा कहने का मतलब क्या है। तो इस चीज़ से बच के रहना है। कई लोग सिनोनिम्स एंटोनिम्स टॉपिक को एकदम क्लियर करके चलते हैं कि इसको नहीं करेंगे हम और बाकी कर लेंगे, आपको हर जगह एफर्ट करना पड़ेगा। तो देखिए सबसे पहली बात मैं बुक सजेस्ट कर देता हूँ जो मैंने करी थी। इसमें सबसे पहले जो थी ये मेरी बुक है, आप देखिएगा एक बार, मैं भी पहले नोट्स भी दिखा देता हूँ। ये है आपकी एस सी हार्डविक, ये नोट्स दिख रहे होंगे, देखिए मैंने किस तरीके से बनाए हैं, मतलब उसी बुक को बार बार मल्टीपल टाइम रिवीजन में डाला। तो देखिए क्या करना है आपको, पहले एक आइडियल बुक रखिए अपने पास, कोई भी बुक हो आइडियल रखिए। जैसे आप ब्लैक बुक आज के टाइम पे मार्केट में चल रही है और मैंने सुना एक अच्छी बुक है वो, कई लोगों से मैंने इस चीज़ के बारे में जानकारी प्राप्त की है, तो कह रहे थे कि प्रीवियस ईयर्स के सारे क्वेश्चन उसमें देखने को मिलते हैं। तो आपको एक प्रीवियस ईयर्स की बुक ज़रूर होनी चाहिए। वोकैबुलरीज अगर आप पढ़ने लग जाएंगे तो हज़ारों हैं, बहुत लाखों में चले जाएंगे, आप कितने याद करेंगे। हमें अपने एग्जाम के ओरिएंटेड होकर ही तैयारी करनी चाहिए। तो आपको उसके लिए बेसिक एक बुक लेनी है, ब्लैक बुक ले सकते हैं, या आप एस सी हार्डविक, ये एस सी हार्डविक के नोट्स हैं, ये मेरे सर ने मुझे गिफ्ट करा था जब वो उनकी पोस्ट लग गई थी, तो उन्होंने एक अच्छा स्टूडेंट मानते हुए मुझे नोट्स दिए थे, आज तक मैंने रखे हुए हैं। हालांकि मेरे पास इसका अब काम है नहीं, पर आप देखेंगे मैं आपको यहाँ बारीकी से दिखाता हूँ कि वोकैब्स लोग कहते हैं याद नहीं होता। आप मल्टीपल टाइम उनको चीज़ों को लिखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि किस तरीके के नोट्स को क्रिएट करना पड़ता है। कई लोग क्या करते हैं कि किताब को बचाने से कि पेंसिल लिख दूंगा मैं पेंसिल से, ये सब चीज़ें ना सोचे, बच्चे अब है नहीं, सब हम पढ़ाई उससे कर रहे हैं। जहाँ भी आपको दिख रहा है तुरंत नोट कर लीजिए। जैसे बुक आप पढ़ रहे हैं, यहीं पर मैं जैसे कर रहा हूँ तो यहीं पर आपको एक वर्ड याद आ गया, जैसे हम बात करते हैं मैमथ, मैमथ मतलब होता है बहुत बड़ा होना, उसी के जैसे एक होता है कोलोजल। तो आपको तुरंत याद आना चाहिए कि हाँ मैंने मैमल पढ़ा था, मैमथ पढ़ा था, तो उसको सिनोनिम्स क्या हो जाएगा। तो आप जाएंगे उसी बगल में जहाँ भी आपको मिला हो वहीं पर लिख लीजिए। टाइम वेस्ट मत करिएगा कि आप पूरी स्पेशली आप बुक अलग से कॉपी बना रहे हैं और आठ नौ हज़ार वोकैबुलरीज उसमें देख देख के याद कर रहे हैं, तो वो ठीक नहीं है। आपको रूटीन में हमेशा रखना है और मल्टीपल टाइम रिवीजन करना है। तो एक आइडियल बुक आपकी हो जाती है जिसका नाम है आ, ये वाली एस सी हार्डविक, या आप ब्लैक बुक के साथ जा सकते हैं। ये मार्केट में अवेलेबल आज के टाइम में मुझे लगता नहीं है। देखिए फिर मेरे इसके बाद मैंने जो अपनी तैयारी को चेंज करा, क्योंकि मैंने इसको पढ़ लिया था, फिर मुझे लगा कि ये बुक्स भी कर लेनी चाहिए। तो प्लेन टू पैरामाउंट आप सभी जानते हैं, बाइबल है हमारे लिए, अगर आप उस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं SSC की, क्योंकि यहाँ से बहुत सारी ग्रामर अच्छी आती है। पर आप लास्ट में चैप्टर्स में देखेंगे तो कुछ वोकैबुलरीज भी दे रखी है, जैसे मैंने खुद लिख रखा है ये। आपको मैं थोड़ा इसलिए दिखा रहा हूँ कि मेहनत करनी पड़ती है वोकैब्स में। कई लोग पैनिक करते हैं कि याद नहीं हो रही, जब तक आप एफर्ट नहीं लगाएंगे, रिवीजन नहीं करेंगे तो कुछ फ़ायदा नहीं होगा। तो मेरी क्या गलती हुई, देखिए मैंने पहले ऐसी हार्डविक करी, फिर मैंने प्लेन टू पैरामाउंट करी, इसके जो पीछे के लगभग छः सौ इसमें वोकैब्स दे रखी है। तो उसमें क्या होता है कि आप जितनी ज़्यादा पढ़ रहे हैं, एक तो फ़ायदा यह है कि आपके पास समय अच्छा है तो आप ज़रूर दो तीन बुक को वोकैब्स के साथ जोड़ें, पर समय अगर कम है तो आप एक ही बुक पे स्टिक रहें। मेरे को कोई गाइडेंस देने वाला नहीं था, इसलिए मैंने सारी बुक्स पढ़ी और वो मेरे लिए बर्डन था। जब मैं एग्जाम देने जाता था तो मेरे को ये याद रहता था कि मुझे तीन बुक बार बार पढ़नी पड़ेगी तभी मेरे को वहाँ एग्जाम देने में फ़ायदा होगा। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है कि आप एक ही बुक पे फोकस करें बजाय दस बुक के ऊपर जाने का, क्योंकि वो मेंटली बहुत ज़्यादा प्रेशर रहता है हमारे पर कि रिवीजन के टाइम पे कि हमें तीन बुक खत्म करनी है। आप चाहे एक बुक रखें, मोटी सी रखें, पर आपको दिमाग में रहेगा मेरे पास एक ही बर्डन है। ये साइकोलॉजी है, आपको लगेगा कभी बड़ी बात नहीं लग रही, पर बहुत बारीक चीज़ है ये, इसको बड़ा ध्यान से समझेगा कि आप जितनी बुक्स आप सोच रहे हैं कंटेंट सेम है तीन कॉपियों में और एक बुक में बनाऊंगा उसमें भी सेम है, पर बर्डन तीन जो होते हैं वो हमारे मेंटल प्रेशर के लिए बहुत काफ़ी होते हैं कि दो बुक भी नहीं है, तीन बुक मुझे खत्म करनी है, तो एक ही बुक पर रहना है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा इसका जो मैं बता रहा था प्लेन टू पैरामाउंट। इसके बाद मैंने आपको बताया था ऐसी हार्डविक करी। फिर इसके बाद एक इंग्लिश की पैरामाउंट की वॉल्यूम टू आती है, आपने देखा होगा ये बुक, ये भी थोड़ी सी फट रखी है, इसको भी मैंने करा था तैयार। जैसे इसमें कुछ भारी भारी वर्ड होते हैं उनको भी मैंने करा, सुपर फ्लोस एक टॉपिक होता है वो भी करा था। तो इस बुक को भी मेरा करना एक तरीके से नुकसान रहा था। तो आपको यही मैं बार बार बोल रहा हूँ कि आप जितने भी, जैसे नीतू सिंह मैम है वो कहती है वॉल्यूम फर्स्ट भी खत्म करो, वॉल्यूम सेकंड भी खत्म करो, तो इसका कोई मतलब है नहीं, ये ध्यान रखना है आपको, एक ही बुक पे हमें रखना है। तो ये मेरे से गली गलती हुई थी क्योंकि मेरे को मिस स्पेल्ड वर्ड में गलतियाँ हो रही थी कई बार, तो मैंने स्पेशली इसका कंटेंट देखा तो मैंने इसको खरीद लिया। अब यही बर्डन मेरे दिमाग में ज़िंदगी भर रहा कि मेरे को दूसरी बुक भी खत्म करनी है रिवीजन के टाइम पर। ये बार बार मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि आपके दिमाग में कुछ चीज़ें बैठ जाए।
ठीक है। तो इसके बाद आपका हो जाता है प्लिंटो पैरामाउंट हो गया। सबसे लास्ट की जो मैं बुक बोलने वाला हूँ, आप चाहे ब्लैक बुक रखें या ना रखें, ये आपको दिख रहा होगा, इसको कहते हैं एमबी पब्लिकेशन की बुक। आज तक आप बड़े बड़े टॉपर्स को देखेंगे तो उनका एक ही अप्रोच रहता है, वो एमबी पब्लिकेशन कहते हैं। अब थोड़ा बहुत कम हो गया इसका ट्रेंड, लोग इस पर ज़्यादा फोकस नहीं करते ब्लैक बुक जब से आई है। पर मैं फिर भी कहूँगा आपके पास ब्लैक बुक है या नहीं है कोई मैटर नहीं करता, पर ये ज़रूरी है ना होना चाहिए आपके पास, क्योंकि इसमें लास्ट के कुछ साल के पेपर आपके पास पड़े रहते हैं और उसको आप रिवीजन में जितना करेंगे उतना वैल्यूबल रहेगा, ठीक है। तो कहने का फिर मैं दोबारा समझा रहा हूँ। अब एमटीएस वालों के लिए भी कुछ चीज़ें ऐड कर दूँ, फिर लास्ट में कुछ और cgl वालों की बात मैं करूँगा। जैसे एमटीएस वालों को ब्लैक बुक से नहीं जाना है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, कारण ये है क्योंकि उसमें cgl लेवल तक की आपकी वोकैब्स आती है। आप सोचेंगे एग्जाम तो एसएससी करा रहा है तो अंतर क्यों है, क्योंकि दोनों में आप देखेंगे क्वालिफिकेशन का फ़र्क है, स्टैंडर्ड दोनों का अलग है, तो इसी कारण एग्जामिनर वहाँ पर टफ आपकी वोकैब्स पूछता है। मैंने तो cgl मेंस तक देख रखा है, मैंने एमटीएस का एग्जाम भी दे रखा है, तो मुझे पता चल जाता है कि हाँ ये लेवल ऊपर नीचे जा रहा है। तो आप देखेंगे ना एमटीएस का पेपर उठा के देखेंगे तो बहुत कॉमन वर्ड्स आते हैं। तो आपको बेसिक से स्टार्टिंग करनी है, ना कि ब्लैक बुक से। आप कैसे करना है तो ध्यान रखिएगा कि कोई 10 साल के पेपर आपको ऑनलाइन मिल रहे हैं, ऑफलाइन मिल रहे हैं एमटीएस के, उसकी वोकैब्स आपको पहले गो थ्रू होनी है। वही करीबन आप 10 साल के पेपर उठाएंगे तो उसमें आपको लगभग हज़ार दो हज़ार वोकैब्स तो ऐसी मिल जाएंगी आपको याद करने के लिए। तो पहले आपको उसी को करके चलना है, आगे ज़्यादा भागने की कोशिश ना करें कि मैं cgl का कंटेंट भी इकट्ठा कर लूँ। धीरे धीरे लेवल आपको ऊपर लेके चलना है। अब देखिए जो मैंने बताया है, ये गलतियाँ भी मैं कह सकता हूँ, क्योंकि मैंने पहले बेसिक बनाया, फिर मैंने वॉल्यूम 2 करा, फिर प्लिंथ टू पैरामाउंट भी करा, फिर मैंने इसको भी करा। तो इतना एफर्ट लगाने की जरूरत नहीं है, आपको स्मार्ट अप्रोच रखनी है, क्योंकि मुझे कोई गाइडेंस देने वाला नहीं था जिस तरीके से मैं कर रहा था, अपनी तरीके से सोचता था जितनी वोकैब्स हों उतना अच्छा रहेगा। तो आपको क्या करना है कि एक बुक रखें, ब्लैक बुक रखिए आपने, उसको पढ़े पूरी तरीके से ख़त्म करने के बाद फिर इस बुक पे आना है। कारण ये क्योंकि एमबी पब्लिकेशन के अंदर सेट पेपर दे रखे हैं प्रीवियस ईयर्स के, उसमें अगर आप करने जा रहे हैं, जैसे इसकी सबसे बड़ी कमी मेरे को ये देखने को मिलती थी एमबी पब्लिकेशन वाली बुक में कि मैं वोकैब्स के मैंने जब स्टार्टिंग करी कि मुझे एक एक मेजर जो हमारे पिलर है उनको खत्म करना है, जैसे ग्रामर मुझे खत्म करनी है, फिर वोकैब्स खत्म करनी है, क्योंकि मैं साथ साथ लेके नहीं चल सकता था उनको। तो जब मैं इधर गया एमबी पब्लिकेशन जो टॉपर ने सजेस्ट करा था, तो एमबी पब्लिकेशन में सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आती है कि सेट पेपर के हिसाब से दे रखा है। आप वोकैब्स कर लीजिए, वहाँ से उठा उठा के आप कर लेंगे, सारी वहीं से आती है। पर जब आप सेट पेपर लगाने जाएंगे, क्योंकि आपको एनालाइज करना है कि मुझे टाइम के अंदर इंग्लिश का पेपर अच्छे से करना है, हमारा प्रॉब्लम सबसे बड़ा होता है टाइम। आप जब तक प्रैक्टिस सेट नहीं करेंगे तो उसका कोई फ़ायदा ही नहीं है। तो अब उसको अगर आप एमबी पब्लिकेशन को पढ़ने लग जाते हैं, उसमें आपने ऑलरेडी वोकैब्स लिख रखे याद कर ली, तो जब आप सेट पेपर लगाने जाएंगे तो आपको पहले से ही पता है कि मेरे वहाँ पर मेरे को याद है वो तो सारी पूछी जा चुकी है। इसलिए आपको लास्ट में करना है एमबी पब्लिकेशन को, ये ध्यान रखिएगा। अगर आप सोच रहे हैं कि चलिए दूसरा ऑप्शन भी मैं बता देता हूँ कि आपको लग रहा है कि नहीं मैं दो बुक नहीं लेना चाह रहा, एक ही बुक से करूँ, तो एक तरीका ऐसे करिए कि आप वोकैबुलरीज जो आप पहला पोर्शन लेके चल रहे हैं उसको पूरी तरीके से लिख लीजिए अपने नोट्स में या वहीं पर लिख लीजिए, ठीक है। उसके बाद जो आपको लिखना है, जैसे आपने नोट्स बनाए, फिर उसके बाद प्रैक्टिस सेट के लिए आप ऑनलाइन मॉक टेस्ट लगाएं। मॉक टेस्ट नहीं बोल रहा मैं, प्रीवियस ईयर्स के सेट लगाएं, जैसे टेस्ट बुक वगैरह जो प्रोवाइड कराते हैं आपको बार बार मैं इस चीज़ को बोलता हूँ कि आपको फोकस रखना है ओनली प्रीवियस के ऊपर। अब मॉक टेस्ट में जो आपको उल्ट पटांग की जो वोकैबुलरीज दी जाती है वो बेकार है, क्योंकि सब आप देखिए समझिए बिजनेस है ये पूरा। अगर वो अपने मॉक टेस्ट में या टफ वोकैबुलरीज या जीएस नहीं रखेंगे तो आप उनका कोर्स परचेज नहीं करेंगे। ये एक स्ट्रैटेजी होती है, इसलिए मॉक टेस्ट में ज़्यादा टफ होता है। और मैं हमेशा बोलता हूँ मॉक टेस्ट को इग्नोर ही करें। मॉक टेस्ट उस तरीके के लगाए जो आपके प्रीवियस में पूछे जा चुके हैं सेट पेपर, चाहे वो मेंस का हो चाहे cgl का किसी का भी हो। इसी तरीके से ओवरऑल जो मेरे से कई लोग डिमांड कर रहे थे कि करें कहाँ से वोकैबुलरीज आप जो बोल रहे हैं, तो देखिए मैंने जिस तरीके से करा था, एक बोर्ड रखा था मैंने, वाइट बोर्ड, जब मैं, मैं कुछ बच्चों को पढ़ाता भी था तो मैं जब वो बच्चे चले आते थे तो मैं करीबन मैंने टारगेट बना रखा था कि एक दिन में पचास वोकैब्स मेरे को याद करनी है। तो आप एक वाइट बोर्ड ले लीजिए, वहाँ पे लिख लीजिए प्रॉपरली पचास, उसमें से आपको ऐसा देखने को मिलेगा कि तीस याद हो गई जब मल्टीपल टाइम आप उसका रिवीजन करेंगे, कुछ पाँच छः रह गई जो नहीं याद हो रही, बार बार दिक्कत कर रही है, तो उसको क्या करना है आप हाईलाइट करके रख लीजिए कि हाँ इसको मैं मिटा देता हूँ, बाकियों को जो मेरे को याद हो गई इनको मेरे को याद रखना है। तो यही तरीका आपको करने का वोकैब्स का। समय आपको ज़रूर देना पड़ेगा। मुझे लगभग तीन महीने हो गए थे अपनी वोकैब मजबूत करने में, और मेरा रीडिंग अच्छा तभी हुआ है, मैं न्यूज़पेपर इंग्लिश का जो पढ़ पाता हूँ उसका मेन रीज़न है मेरी वोकैब्स अच्छी होना, और यही चीज़ आपके लिए सबसे पहली प्रायोरिटी होनी चाहिए, चाहे मार्क्स आपके कम है पर सब तरीके से इंटरलिंक है वो आपस में। अब जैसे मैं एक न्यूज़पेपर भी दिखा देता हूँ आपको, चलिए न्यूज़पेपर मेरा मिल नहीं रहा है यहाँ पे। एक और चीज़ है आपका जो इसमें काम करेगा वो है आपका vocab newspaper. Indian Express newspaper निकाले, उसका एडिटोरियल पार्ट पढ़ना है और पढ़ने का तरीका भी आपके सामने होना चाहिए कि आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं। तो जैसा आप मान के चलिए आपने वोकैब्स कुछ याद करी, तो तुरंत आप उस वोकैब्स को जैसे आप न्यूज़पेपर में पढ़ेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा कि बार बार रिपीट हो रही है वो। तो न्यूज़पेपर एक काम के लिए नहीं होता कि आपका रीडिंग पार्ट अच्छा कर रहा है वो, वो दूसरा पार्ट एक और इसमें अच्छा होता है कि आपकी किस तरीके से आपको वोकैबुलरीज बार बार रिवीजन हो रही है। और कोशिश करिएगा जब आप न्यूज़पेपर लेकर आते हैं, इंडियन इंडियन एक्सप्रेस हो गया, हिंदू हो गया, तो उनके साथ अपने पास एक मार्कर रखें। जैसे ही आपको कोई वोकैब्स अच्छा दिखा कि हाँ ये इसका मीनिंग होना चाहिए, कोलोजल वर्ड आ गया, तो आप उसको हाईलाइट कर लीजिए और एक बार गूगल पे सर्च करिए अगर आपको याद नहीं आ रहा है तो। ये मैं बार बार बोल रहा हूँ, अगर याद नहीं आ रहा तो आप गूगल पे सर्च करिएगा, फिर आपको दिखेगा हाँ कि कुछ फ़र्क हो रहा है मेरी तैयारी में। वो रिवीजन का करने का एक तरीका है न्यूज़पेपर, ठीक है। तो ओवरऑल मैंने आपको क्या क्या बता दिया है कि इस तरीके से करना है, और एमटीएस वाले ध्यान रखिएगा, ब्लैक बुक पे बिल्कुल नहीं जाना। आप लोगों ने बहुत ज़्यादा डिमांड करी थी वोकैब्स को लेकर कि आपने जिस तरीके से कंटेंट दिया है उसी तरीके से हमको वोकैब्स कराइए, क्योंकि मैं जैसे जीएस पढ़ाता हूँ वैसे इंग्लिश की भी डिमांड करी गई थी। तो अभी मैंने रिसेंट में एक बैच लॉन्च कराया दो हज़ार चौबीस में एमटीएस के लिए, उसमें cgl वाले भी जुड़ सकते हैं, सीएचएसएल वाले या सीपीओ कोई भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं तो। और जिस तरीके से मैं लिंक करके वोकैब्स भी याद कराता हूँ तो लोगों को बहुत पसंद आया, बहुत लोगों ने पसंद कराया, तो आप ले सकते हैं एप्लीकेशन से, प्ले स्टोर पर सर्च करिएगा, नहीं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, आप उस कोर्स के साथ जुड़ सकते हो, आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा ये, राइट। अब पूरी वीडियो का क्रक्स मैंने समझा दिया कि आपको एमटीएस वालों को अपना एक ही टारगेट रखना है, वो है आपका दस साल के पेपर प्रीवियस के, उससे ज़्यादा ऊपर नहीं जाइएगा। अगर आप मेंस की तैयारी करने लग जाएंगे cgl की तो वहाँ पर स्टैंडर्ड थोड़ा हाई है, अब मैं cgl वालों की या C H S L steno C P O वालों की बात करूं तो आपके पास एक ही ऑप्शन है Vocabs के लिए, ब्लैक बुक अच्छी बुक है आपके लिए, आप उसको कंप्लीट करिए। फिर जब आपकी पूरी तैयारी हो जाती है तब आपको जैसे रीडिंग पार्ट भी आपका अच्छा हो गया, ग्रामर भी अच्छा हो गया, तब आप इसके बाद इस एम बी पब्लिकेशन की बुक पर जाएँ, इसके सेट पेपर लगाएं। अब ये मत सोचिएगा कि हमारा एग्जाम ऑफलाइन है या ऑनलाइन है, यहाँ पर मुझे ऑफलाइन में करना पड़ रहा है। आपको खुद मैनेज करने लग जाएंगे। आप स्टॉप वॉच लगाएं और एक टाइम के अंदर इंग्लिश को ख़त्म करने की कोशिश करें, क्योंकि रीडिंग पार्ट आपका बहुत ज़्यादा सिर दर्द करता है। जब तक आपकी प्रैक्टिस नहीं होगी तो कोई फ़ायदा नहीं। और प्रैक्टिस करने के लिए एक ही बुक होती है, मैं हमेशा कहता हूँ प्रीवियस ईयर्स, इससे अच्छी बुक कोई नहीं है, और इसको पढ़े और आपका काम हो जाएगा, ठीक है। और तो मेरे हिसाब से कुछ है नहीं, मैंने जो चीज़ें आपको समझानी थी इसी तरीके से तैयारी रखेंगे तो बहुत फ़ायदा होगा। और एक और कई लोग फोबिया क्रिएट करते हैं कि हाँ हमसे याद नहीं होती, हमारा बैकग्राउंड हिंदी ने हिंदी रहा, इंग्लिश नहीं रहा। मैं आपको बार बार इस चीज़ को बताया मैंने कि मैं खुद एक हिंदी मीडियम बैकग्राउंड से मैंने टेंथ क्लास तक पढ़ाई करी थी अपनी, और मैथ्स में स्टार्टिंग से मेरा इंटरेस्ट रहता था अच्छे सब्जेक्ट्स पे। मैं इंग्लिश नहीं पढ़ता था, फिर ट्वेल्थ मेरी ग्रेजुएशन सारी इंग्लिश मीडियम में हुई है, पर उसका भी कोई इस तरीके से नहीं होता, क्योंकि SSC आपसे इंग्लिश की नॉलेज मांग रहा है कि अगर आपके सामने कोई डॉक्यूमेंट रख दिए जाते हैं इंग्लिश के तो आप एटलीस्ट उसको समझ तो पाए। तो वो इंग्लिश की आपकी नॉलेज देखना चाह रहा है, वो छोटी मोटी चीज़ों पे नहीं है। चाहे आप एम टी एस का पेपर भी उठाएंगे तो वहाँ पर भी Vocabs आपकी अच्छी आ रही है, रीडिंग पार्ट अच्छा आ रहा है। तो ये तरीका मैंने बता दिया, ठीक है। और एक चीज़ और मैं बता दूँ, हाँ ये बुक्स मैंने रखी हुई है, जो मैंने गलती करी है वो ना करे। जैसे मैंने बताया आपको ये वॉल्यूम टू मैंने रखी थी, इसका कुछ फ़ायदा नहीं हुआ मुझे, तो ये गलती थी। और ये बुक फिर मैंने इसको बाद में बंद कर दिया, क्योंकि मैं जब रिवीजन करने जाता था एग्जाम से पहले तो मेरे दिमाग में बर्डन रहता था कि मैंने प्लिन टू पैरामाउंट की Vocabs भी याद कर रखी है, वॉल्यूम टू भी याद करी है, एस सी हार्डविक भी करी है, फिर एम बी पब्लिकेशन भी कर रखा है। अब मेरे को दोबारा रिवीजन करने में मेरे को बर्डन लगता था, तो इसलिए एक बुक पे ही आप बिल्कुल स्टिक रहे। अब जैसे मैं कुछ और बुक्स बता देता हूँ कि ये मैंने अभी रिसेंट में ही ली थी, क्योंकि कई लोगों ने मुझसे डिमांड करी कि आप जो वोकैबुलरीज का जो बैच लेकर आ रखे हैं आप उसके ऊपर बैच लेकर आइए जल्दी से। तो बहुत डिमांड के कारण मैंने फिर Vocabs का बैच स्टार्ट करा। उससे पहले मुझे ये भी देखना था कि पैटर्न में कुछ चेंजेस हो रहा है कि नहीं। तो अगर आप देखेंगे ना, ये बुक दोनों आपके टाइम पे आज चल रही है। एक तो मैं ये बुक लाया था और दूसरा ये जो आपकी गोपाल वर्मा की है। इन बुक्स के मैं किसी इनको क्रिटिसाइज नहीं कर रहा, इन बुक्स को, बुक्स सारी अच्छी हैं प्रीवियस के हिसाब से, पर आपको ध्यान रखना है कि जो एग्जाम आपसे डिमांड कर रहा है उसके हिसाब से फुलफिल कर रही है कि नहीं। तो उसके लिए बस एक ही बुक है जो बहुत ज़्यादा फोकस करती है, वो है आपकी एम बी पब्लिकेशन। उसको बिल्कुल ना छोड़ें, मार्केट में बहुत जगह आपको अवेलेबल मिल जाएगी और बहुत वैल्यूबल रहेगी। जैसे मैं ग्रामर के लिए आपको बोलता हूँ जो मिरर ऑफ कॉमन एरर, वैसे ही एम बी पब्लिकेशन का होना ज़रूरी है। चाहे आप कोई बुक नहीं पढ़ रहे, ब्लैक बुक भी नहीं पढ़ रहे, आप अप्रोच बदल लीजिए, या तो ऐसे करिए कि मुझे मॉक टेस्ट से कोई लेना देना नहीं, मॉक टेस्ट मैं तब लगाऊंगा ऑनलाइन, पहले मैं ऑफलाइन खत्म कर दूँ। तो आप इस बुक की एम बी पब्लिकेशन बुक को उसके चैप्टर वाइज जैसे सेट पेपर लगाएं, उसकी Vocabs लिख लीजिए या वहीं पर हाईलाइट करते लिखते चलिए, तो आपकी Vocabs बहुत जल्दी इंप्रूव हो जाएगी। मैक्सिमम मैक्सिमम दो ढाई महीने लगते हैं इंप्रूव करने में, इतना समय नहीं है, पर आपका डेडिकेशन होना बहुत ज़रूरी है इस चीज़ को लेकर, ठीक है। तो ओवरऑल मैंने आपको स्ट्रेटजी बता दी, ये सारे मैंने आपको नोट्स दिखाए, इन सभी को मैंने पढ़ा है, इसलिए आठ नौ हज़ार में Vocabs आपको बोलता हूँ। और इसमें फ़ायदा मुझे थोड़ा बहुत हुआ क्योंकि मुझे लॉन्ग टर्म के लिए तैयारी करनी थी, कई लोगों के पास समय नहीं होता, मेरे पास समय था, तो इसलिए जो ये आ, मैंने बुक्स ज़्यादा सजेस्ट करी एक तरीके से और उसको मैंने पढ़ा, उसका ज़्यादा फ़ायदा मुझे नहीं हुआ। पर जो बच्चे शॉर्ट टर्म के लिए हैं तो वो बिल्कुल एक ही बुक पे स्टिक रहे। जिनको लग रहा है दो साल मेरे पास तैयारी है, मैं ग्रेजुएशन कर रहा हूँ, तो आप जो जो बुक्स मैंने आपको सजेस्ट करी है, जैसे प्लिन टू पैरामाउंट, एम बी पब्लिकेशन, फिर आपका जो एक आइडियल बुक मान लीजिए ब्लैक बुक, आप उनके साथ जा सकते हैं, ठीक है।
तो ये था मेरा पूरा अप्रोच जो मैंने आपको बताया कि इसी तरीके से मैंने याद करी थी वोकैबुलरीज, और आज के टाइम पे जो भी मेरी अच्छी पकड़ है, किसी भी एग्जाम में अगर मैं जाता हूँ तो मुझे वोकैब कभी दिक्कत नहीं करती, क्योंकि इतना एफर्ट करा है, मल्टीपल टाइम रिवीजन में रखा है। अब लोग ये भी बोलते हैं पढ़ना कैसे है वोकैब्स, तो देखिए एक टारगेट लगाइएगा कि दिन भर में आप जब आप तैयारी कर रहे हैं तो उसमें से आपकी वोकैब्स बहुत ज़्यादा वीक है तो उस पर ज़्यादा एफर्ट करें और कम से कम एक डेढ़ घंटा जरूर दीजिए, तो उससे क्या होगा आपका जो वीक जोन है वो मजबूत होने लग जाएगा, ठीक है। तो ओवरऑल यही स्ट्रेटेजी थी, इससे ज़्यादा मैं आपको बता नहीं सकता इंग्लिश में। कोई भी डाउट है आप कमेंट बॉक्स पे डालें, मेरे हिसाब से मैंने सारे क्वेश्चन आपको इसमें बता दिए हैं जो मेरे साथ रहा है, मेरे स्टेजेस में रहा है तैयारी में, वो सब आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो बस आज के लेक्चर के लिए इतना ही। बस ये रिक्वेस्ट है कि लाइक और शेयर जरूर करें, और अगर कोर्स लेना है आपको एप्लीकेशन पे, चाहे वो जीएस का हो, एसएससी कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आप एसएससी में, उसको लेकर टारगेट बैच बना रखा है मैंने, जीएस को लेकर, इंग्लिश को लेकर, आप उसमें जुड़ सकते हैं। तो बस आज के लेक्चर के लिए इतना ही, थैंक यू।